दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के सामने यहाँ पर बैंक सेक्टर का एक दिग्गज स्टॉक शेयर करने जा रहा हूँ, जिसका नाम आप लोगों के सामने है। तो वीडियो को कंप्लीट वॉच जरूर करिएगा। यहाँ पर मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, आने वाले समय में आप लोगों को 30% से भी ज्यादा का रिटर्न यहाँ पर आप लोगों को इस स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकता है, वो भी तीन महीनों के अंदर। कैसे दोस्तों, पूरा पूरा का पूरा यहाँ पर हम लोग एनालिसिस करने वाले हैं। टेक्निकल एनालिसिस के साथ साथ हम लोग यहाँ पर कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस भी करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। उससे पहले दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं बताना चाहता हूं, अगर आप लोगों को टेक्निकल एनालिसिस सीखना है, भाई मेरा मानना यह है कि फंडामेंटल एनालिसिस कंपनी का स्टैट्स देखकर कोई भी कर लेता है, बट टेक्निकल एनालिसिस अपने आप में एक कला है, आर्ट है, जो कि आप लोगों को सीखना जरूर चाहिए। तो आप हमारी इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। अभी इस कोर्स की प्राइस बारह सौ अस्सी रुपए के आसपास चल रहा है। दोस्तों, इस कोर्स के अंदर आप लोगों को thirty day money back guarantee भी मिलती है। अगर आपको ये कोर्स पसंद नहीं आता तो आप इसको थर्टी डेज के अंदर रिटर्न कर सकते हो। इस कोर्स का लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहां से क्लिक करके सिंपली इस कोर्स को आप लोग इनरोल कर सकते हो। तो चलो यार, सबसे पहले यहाँ पर फंडामेंटल एनालिसिस कर लेते हैं इंडसइंड बैंक का। उसके बाद हम लोग यहाँ पर टेक्निकली में जाएंगे कि भाई इस कंपनी में आप लोगों को ऐसा क्या पैटर्न बन रहा है जिसमें आप लोगों को यहाँ पर रिटर्न देखने को मिल रहा है। सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं तो कंपनी ने जो हमें वन वीक के अंदर रिटर्न शो किया है वो किया है 2.69% का। वन मंथ के रिटर्न की बात कर लूँ तो आप लोगों को नेगेटिव में रिटर्न देखने को मिल रहा है जो कि माइनस एट पॉइंट जीरो फोर परसेंट का देखने को मिल रहा है। वन ईयर की बात कर लूँ तो दोस्तों वन ईयर में आप देख सकते हैं 158% का रिटर्न आप लोगों को यहां पर इंडसइंड बैंक में देखने को मिल रहा है। वहीं पे फाइव ईयर की बात कर लूं तो आप देख सकते हैं केवल और केवल 3.32% का रिटर्न देखने को मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं इसने फाइव ईयर का यहां पर ब्रेकआउट हुआ है और एक अच्छा अब आप लोगों को यहां पर अपट्रेंड देखने को मिल जाएगा। वो चीज मैं आप लोगों को अभी टेक्निकल एनालिसिस में लेके समझाऊंगा। सबसे पहले यहां पर दोस्तों कंपनी के स्टैट्स के बारे में बात कर लेते हैं कि भाई कंपनी कितना नेट रेवेन्यू जनरेट कर रही है और कितना प्योर प्रॉफिट यहां पर अर्न कर रही है। कंपनी की बात कर लूं तो ये सब जितने भी नंबर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं दोस्तों, ये सभी के नंबर थाउजेंड करोड़ रुपीस के आसपास होने वाले हैं, थाउजेंड करोड़ होने वाले हैं। तो दोस्तों 2017 की बात कर लूं तो कंपनी ने नियर अबाउट 18,570 करोड़ रुपए के आसपास इसने नेट रेवेन्यू जनरेट किया। और उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं 2017 से बढ़ के 22.03 थाउजेंड करोड़ रुपीस के आसपास इन्होंने क्या किया, नेट रेवेन्यू जनरेट किया, जो कि 2018 से इंक्रीज बढ़ के यहां पर 2019 में आप देखिए 27,900 करोड़ रुपीस के आसपास इन्होंने यहां पर नेट रेवेन्यू जनरेट किया 2019 में। उसके बाद दोस्तों इनका फिर से नेट रेवेन्यू बढ़ा जो कि 2020 में, उसमें आप देखिए 35.73 थाउजेंड करोड़ रुपीस के आसपास इन्होंने क्या किया, नेट रेवेन्यू जनरेट किया यहां पर 2020 में। नेट रेवेन्यू तो लगातार आप लोगों को इंक्रीज होते हुए नजर आ रहा है। अभी प्रॉफिट पे एक बार नजर डाल देते हैं तो 2017 में जो इनका प्योर प्रॉफिट था दोस्तों टैक्स वैक्स पे करने के बाद 2.86 थाउज़ेंड करोड़ रुपीस के आसपास इनको 2017 में प्रॉफिट हुआ। वहीं पे 2018 की बात कर लूँ 2.86 से बढ़ के इनका देखेंगे तो 3.60 थाउज़ेंड करोड़ रुपीस के आसपास इनका नेट प्रॉफिट हुआ। वहीं पे 2018 में से बढ़ के 2019 में आप लोग देखेंगे थोड़ा सा यहाँ पर इनका डिक्रीज हुआ, बट कंसिस्टेंट प्रॉफिट रहा 3.30 थाउज़ेंड करोड़ रुपीस के आसपास। वहीं पे दोस्तों 2019 से बढ़ के 2020 की बात कर लूं तो यहाँ पर आप लोगों को नजर आएगा 4.45 थाउज़ेंड करोड़ रुपीस के आसपास इनका नेट प्रॉफिट रहा। तो ओवरऑल यहाँ पे कंपनी लगातार प्रॉफिट इंक्रीज कर रही है दोस्तों, आप लोगों के सामने है स्टैट्स। और यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों को पी रेशियो की बात कर लूं तो पी रेशियो भी आप देखेंगे केवल 14.44, जो कि काफी बेटर यहाँ पे पी रेशियो और पीबी रेशियो आप लोगों को देखने को मिल रहा है। वहीं पे दोस्तों सेक्टर पीई की बात कर लूं तो सेक्टर पीई काफी हाई है, आप देख सकते हो 54.30 का है। उसके बदले में अगर आप इंडसइंड बैंक के कंपैरिजन करेंगे तो काफी बेटर यहाँ पे पीई रेशियो आप लोगों को देखने को मिल रहा है। अभी फोरकास्ट की बात कर लूं तो दोस्तों यहाँ पर टिकर टेप में यहाँ पर देखेंगे 44 एनालिस्ट हैं यहाँ पर जो इंडसइंड बैंक को एनालिसिस कर रहे हैं। उनमें से 80 परसेंट लोगों की यहां पर राय है कि भाई आपको इंडसइंड बैंक यहां से बाई करके आप लोगों को चलना चाहिए। और यहां पर उन्होंने जो टारगेट बताया दोस्तों, यहां से अभी करंट इंडसइंड बैंक की स्टॉक मार्केट की प्राइस बात कर लूं तो 993 रुपीस के आसपास ट्रेड हो रहा है। और यहां से वो बोल रहे हैं कि भाई आप लोगों को यहां से जो हाई देखने को मिलने वाला है वो 1303 रुपीस के आसपास आप लोगों को देखने को मिला है, जो कि 30 परसेंट से भी ज्यादा आप लोगों को यहां पर प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। वो भी आप लोगों को मैं बताने वाला हूं with in a two month three month के अंदर ही आप लोगों को ये टारगेट अचीव होता हुआ नजर आएगा। कैसे होगा दोस्तों वो चीज मैं अभी आप लोगों को ले चलूंगा टेक्निकल एनालिसिस पे, तो आप लोगों को समझ में आएगा। अभी बात कर लेते हैं यहां पर होल्डिंग्स की कि किसके पास कितनी होल्डिंग है। अगर आप देखोगे तो प्रमोटर के पास केवल 14.66 परसेंट की होल्डिंग है। वहीं पे म्यूचुअल फंड की बात कर लूं तो काफी बेटर परफॉर्मेंस है यहां पर, म्यूचुअल फंड ने काफी ज्यादा ट्रस्ट दिखाया है जो कि 9.43 परसेंट के आसपास यहां पर इंडसइंड बैंक में उन्होंने इन्वेस्ट कर रखा है। वहीं पे डीआईएस की बात कर लूं तो यहां पे 6.73 परसेंट की आप लोगों को होल्डिंग्स दिख रही है। वहीं पे एफआईएस की एक बार आप होल्डिंग चेक करना 54.93 अप्रॉक्सीमेटली 55 परसेंट की होल्डिंग आप लोगों को इंडसइंड बैंक के अंदर एफआईएस की दिख रही है। रिटेल्स की बात कर लो, रिटेल इन्वेस्टर्स की, तो आप देख सकते हैं 14.23 परसेंट के आसपास उनका यहां पर होल्डिंग शो हो रहा है। तो ये दोस्तों पूरा कंपनी का स्टैट्स हो गया, मैंने आप लोगों को होल्डिंग्स के बारे में बता दिया। और वहीं पे इंट्रिंसिक वैल्यू की देखेंगे तो यहां पर current price is less than intrinsic value, जो रेट होना चाहिए उससे काफी ज्यादा सस्ते में, चीप में आप लोगों को ये स्टॉक देखने को मिल रहा है। तो चलो यार सबसे पहले यहां पर टेक्निकल एनालिसिस में चलते हैं और समझाता हूं मैं आप लोगों को यहां से कैसे आप लोगों को एक बेटर परफॉर्मेंस यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल सकता है। अभी देखो मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पर डेली चार्ट ओपन किया है इंडसइंड बैंक का, और अब आप लोगों को क्लियर कट समझ में आएगा बाबूजी मैं क्या बोल रहा हूं। अभी देखो अगर आप एक चीज नोटिस करोगे तो यहां पर 25 सितंबर 2020 को जो इसने लो लगाया, ये लगाया चार सौ पचासी रुपए के आसपास, और इसने क्या किया, पहली बार यहां पर सपोर्ट लिया। सपोर्ट लेने के बाद दोस्तों तेजी दिखाए, तेजी दिखाने के बाद वापस से उसी ट्रेंड लाइन के आसपास आया। दूसरी बार क्या किया इसने, सेम उसी लेवल के आसपास थोड़ा सा ऊपर यहां पर सपोर्ट दिखाया। उसके बाद दोस्तों सपोर्ट लेते ही दोस्तों यहां पर बायर्स एक्टिव हुए। बायर्स ने क्या किया, वापस से यहां पर अपसाइड गया, वापस से उसी ट्रेंड लाइन के आसपास आया और क्या किया, यहां पर सपोर्ट लिया। सपोर्ट लेने के बाद वापस से बायर्स एक्टिव हुए। बायर्स के एक्टिव होने के बाद दोस्तों आप देखिए वापस उसी लाइन पे आया और यहां पर क्या किया इसने, वापस से सपोर्ट लिया है। अभी अगर आप पिछले दिन के आप बाइंग वॉल्यूम का देखेंगे, यहां पर बायर्स का वॉल्यूम नजर करेंगे, एक बार देखेंगे तो आप लोगों को काफी बेटर में यहां पर बायर्स आप लोगों को नजर आ रहा है। वापस से ये क्या कर रहा है, यहां पर सपोर्ट लेके आप लोगों को वापस से तेजी देखने को मिल सकता है। और इंडसइंड बैंक में आने वाले दो महीनों तीन महीनों के अंदर ही आप लोगों को यहां पर तेरह सौ का टारगेट आप लोगों को इजीली अचीव होता हुआ नजर आ जाएगा, जो कि तीस परसेंट है बाबूजी। यहां पर तीस परसेंट का आप लोगों को टारगेट देखने को मिल जाएगा इंडसइंड बैंक के अंदर। होल्डिंग कितना करना है, मुश्किल से दो या तीन महीनों के लिए आप लोगों को होल्डिंग करके चलना है। तो एक ये दिग्गज स्टॉक है आप लोगों के लिए बैंक सेक्टर का। तो दोस्तों मैंने आप लोगों को ये स्टॉक के बारे में बता दिया है, आप लोग अपने रिस्क पे इस पे इन्वेस्ट करिएगा। आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर राय ले लीजिएगा, एक बार जांच पड़ताल जरूर कर लीजिएगा अपनी तरफ से कि आप लोगों को इसमें बाई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। मेरा काम था आप लोगों तक नॉलेज पहुंचाना, जो चीज मैंने आप लोगों के सामने कर दिया है। तो दोस्तों I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। इसी तरीके से वीडियो चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, और जिन लोगों ने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं कर रखा, लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूं, तो वहां से क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों अब हम आपसे अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।